Hello friends, welcome back to Aar Fragrances YouTube channel. और आज हम शुरू करने वाले unboxing Franck Olivier के Oud Touch perfume की, जो कि एडीपी कंसंट्रेशन में अवेलेबल है हंड्रेड एमएल में। बॉक्स की प्रेजेंटेशन की बात करूँ तो ठीक ठाक सा बॉक्स है, ज़्यादा अच्छा तो बिल्कुल भी नहीं है। नीचे से देख लेते हैं एक बार, नीचे से आप इसका बैच कोड यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर एक बार कोड भी दिया गया है और ऊपर से आप देख सकते हैं Franck Olivier का लोगो। और जल्दी से अनबॉक्स करके देख लेते हैं कैसी है ये फ्रेगरेंस, इसकी जूस क्वालिटी, इसकी बिल्ड क्वालिटी, इसकी स्प्रेयर क्वालिटी। और दोस्तों हमने ये बॉटल बाहर निकाल लिया। बॉटल मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है, बॉक्स इतना अच्छा नहीं है बट बॉटल बहुत प्यारी है, इसका डिज़ाइन बहुत अच्छा है, स्लीक बॉटल है। और ऊपर आप देख सकते हैं Franck Olivier की ब्रांडिंग यहाँ पर की गई है, Franck Olivier Paris. नीचे आप देख सकते हैं स्टिकर जिस पर काफ़ी सारी डिटेल्स दी गई है, हंड्रेड एम एल औदी पफा। और सामने से आप देख सकते हैं Oud Touch लिखा हुआ है, Franck Olivier Paris. और ये डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, थोड़ा सा यूनिक डिज़ाइन और स्लीक बॉटल है। इसकी एटोमाइज़र भी देख लेते हैं कैसा, उससे पहले इसकी कैप देखें तो कैप भी बहुत अच्छी क्वालिटी की है, प्रीमियम सी लग रही है बॉटल देखने में। और आप इसका एटोमाइज़र देख सकते हैं, गोल्ड मैट फिनिश में इसका एटोमाइज़र है। स्प्रेयर क्वालिटी अब चेक करते हैं। दोस्तों Franck Olivier के सभी परफ्यूम्स की स्प्रेयर क्वालिटी ऐसी है, मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है क्योंकि जो इसकी मिस्ट है ना वो छोटी और वाइड निकलती है, जो एटोमाइज़र में बिल्कुल फील नहीं आता इसको प्रेस करते हुए। तो एटोमाइज़र क्वालिटी थोड़ी सी बिलो एन एवरेज है। और दोस्तों बात करें अब इसकी फ्रेगरेंस की, तो अब मैं इसको फील कर पा रहा हूँ, इसको स्निफ कर पा रहा हूँ। और इसके अंदर मुझे रोज़ की प्रोमिनेंट नोट फील हो रही है Amber के साथ, तो स्वीट नोट्स को मैं फील कर पा रहा हूँ और वार्म स्पाइसी वुडी नोट्स को भी फील कर पा रहा हूँ। तो दोस्तों वेदर की बात करें तो वो तो पता ही चल रहा है कि फॉल एंड विंटर fragrance है। आप इसको स्प्रिंग और समर में बिल्कुल यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ओवर पावरिंग हो सकती है आपके लिए। और जैसा कि इसमें ऊद का नाम है तो सिंथेटिक ऊद का कहीं ना कहीं यूज़ किया गया है। उतना ऊद को मैं फील नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि ऊद की नोट को थोड़ा सा जज जल्दी कर पाते हैं अगर उसमें ऊद डला हुआ है अच्छा तो। तो इसमें एक सिंथेटिक ऊद का यूज़ किया गया है। और दोस्तों बात करें तो ये कितना लॉन्ग लास्टिंग है, तो ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग perfume है। पूरा दिन ये आपकी स्किन पर और कपड़ों पर रहेगा। और Projection की बात करें तो इसका हैवी Projection है और इसका सियाज भी बहुत ज़्यादा हैवी है। तो चार से पाँच घंटों का हैवी Projection सियाज भी आपको मिलेगा और लॉन्ग लास्टिंग ये पूरा दिन रहेगा आपकी स्किन और कपड़ों पर भी। तो दोस्तों अगर आपने इसका डीकेंट और रिटेल पैक हमसे नहीं लिया है तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं Aar Fragrances dot com और आप इसको जल्दी से ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की unboxing video Franck Olivier Oud Touch की। मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।